ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी क्रश्न हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचारिधर मेंदर शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल यह राशिफल 21 मार्च 2024 गुरुवार का दिन है फालगुन महा के शुक्लबक्ष की द्वादशी ती थी है इस दिन गोविंद द्वादशी का महा परवर रहेगा तथा इस दिन पाप मोचिनी द्वादशी भी रहेगी अश्लेशा नामक नक्षत्र होगा इवं करक राशी में चंदरमा बिराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो दक्षिन दिसा में होंगे इसलिए दक्षिन दिसा की यात्रा करना नुकसान दायक सिद्ध होगा अगर किसी कारण वस दक्षिन दिसा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यक हो तो जीरा खाकर के यात्रा का शुबारंब कर सकते हैं राहुकाल जो की दो पहर एक बच के तीस मेट से लेके तीन बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवं मांगलिक कारिक्रम आपको संपन नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निर्ने आप अपने क्षेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दिहम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जोकी मीन राशी में वहीं चंदरमा करकर राशी में मंगल ग्रह कुम्ब राशी में बुद्ध ग्रह मीन राशी में देव गुरु ब्रहस पती जोकी मेंस राशी में शुक्र ग्रह कुम्ब राशी में शनिदेव कुम्ब राशी में राहुग्र मीन राशी में तथा केतूग्रह कन्या राशी में विराजित रहेंगे। शुब मोर्त की अगर हम बात करें तो गुरुवार का दिन है और गुरुवार के दिन सबसे पहला जो चोग्रिया रहेगा। इस दोरान यदि आप कोई भी शुब काम करेंगे, मांगलिक कारेंगे, नया काम करेंगे तो आपको अधिक से अधिक फाइदे का से योगनेर्मित हो सकता है। अब हम आपको मेस से ले करके मीन सबी बारा राशी वालों का दैनिक राशी फल बताने जा रहे हैं। इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंत तक देखेगा और देखने के पश्चात अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेस रासी की। इन शुफलदाई सावित होगा। आपका भागिशाली अंक नो होगा। भागिशाली रंग आपका लाल होगा। अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की। राजनितिक तथा सामाजी कारियों के प्रती आपका रुजहान बढ़ेगा। और कुछ शुबह उसर भी आपको करिक्षितर में प्राप्त होंगे। नए वाहन के खरिदने संबंदित योजना बनेगी। यदि आपने उधार पैसा दिया है तो पैसा वापस मिलने से आर्थिक समस्या का समाधान हो जाएगा। अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की। आज आप रोजमर्रा की जिंदगी से हट करके दिन चरिया में कुछ नया पन लाने का प्रयास करेंगे। इससे आपकी मानसिक वा शारिरिक ठकाबट दूर हो जाएगी। तथा एक नई उर्जा का प्रभा अपने अंदर आप अर्थिक विवस्ता में सुधार होगा, दिन आपका बहुत उत्तम साबित होगा। और उपाई के रूप में भोजन में हरी सबजी का उपयोग करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका ओरेंज होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की, आज कुछ महत्वपूर्ण तथा उच्पद आसीन व्यक्तियों के साथ आपकी मुलाकात होगी, लंबी चर्चा होगी और जो चर्चा होगी आगे चलकर के आपको ही फाइदा देगी, और विरोधी आपके सामने परास्त हो जाएंगे, को भागिशाली अंक पांच होगा, भागिशाली रंग आपका हरा होगा, अब हम बात करते हैं सिंग रासी की, घर के संबंदिक कुछ कार्य योजना आपकी तयार होगी, नया घर आप खरीद सकते हैं, या नई प्रापर्टी आप खरीदने के बारे में वेचार विमर्ष करें परिवार के साथ अधिक्तम समय आपका व्यतित होगा, आर्थिक इसीती बहतर रखने के लिए बजट बना करके आपको चलना आवश्यक होगा, और उपाई के रूप में यदि आप मसूर की डाल का दान किसी भी गरीब व्यक्ति को करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई सा आपका भागिशाली अंक तीन होगा, भागिशाली रंग आपका पीला होगा, अब हम बात करते हैं कन्याराशी की, कोट कचेरी के मामलों में आपको फाइदा होगा, और मनसिक तनाव से आपको मुक्ति मिलेगी, रिष्टेदारों के किसी विवात पूर्ण मामले में आपक आपकी उपस्तिती निरनायक रहेगी, आपकी बुद्धिमानी चतराई वा सूजबूच की तारीफ होगी, लोग आपकी प्रसंसा करेंगे, आपको मैन तथा सम्मान भी प्राप्त होगा, और उपाय के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शुफलदाई जैसे आपको अवश्य ही अच्छी सूजबूच तथा सोच विचार की ख्रमता प्राप्त होगी, घर में कोई मैंगलिक करिक्रम संपन्न होने की योजना बनेगी, तथा रिस्तदारों की आबाद रही बनी रहेगी, और उपाय के रूप में किसी भी ब्राम्भन को या साध चिक रासे की, धार्मिक कारियों में आपका विशेस रुजहान रहेगा, तथा समाज में लोग आपको पसंद करेंगे, आपका रुद्बा बने रहेगा, और लक्ष के प्रती आप एकागर जित रहेंगे, सफलता आपको वश्य ही प्राप्त होगी, नया वाहन, नई वस्त अब हम बात करते हैं धनुराशी की, इस समय शारीरिक और मानसिक सुकून पाने के लिए धार्मिक और आध्यात्मिक कारियों में आपका रुजहान रहेगा, इस्थाई संपत्ती भूमी भवन वाहन की खरीत फरोक्त की कोई योजना चल रहे है, तो उसमें गंभीरता पुर करके ही आपको हस्ताक्षर करना चाहिए, उपाई के रूप में घर से निकलते समय कोई भी मीठी वस्तु खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक आठ होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा, अब हम बात करते हैं मकर राशी की, इसे उनका होसला और आत्म इश्वास और अधिक बढ़ने वाला है, उपाई के रूप में यदि आप शंकर भगवान के मंदिर में काले तिल और गुड का दान करेंगे तो आपका डिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक एक होगा, भागिशाली रंग आपका हरा होगा, अब हम बात करते हैं कुम्भ राशी की, इस समय ग्रह गोचर आपके अंडर भरपूर मनो बल्व आत्म इश्वास पेदा करेंगे, सामाजिक रूप से आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी, लोग आपको पसंद करेंगे, आपको नोकरी में नया आप काम दाल याने खिचडी का दान करेंगे, तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक चार होगा, भागिशाली रंग आपका पीला होगा, अब हम बात करते हैं मीन राशी की, आज दिन चरिया में परिवर्तन लाने के लिए अपनी रुची पूर्ण कारियों में आप समय व्यतीत करेंगे, इससे आपको खुशिया प्राप्त होगी, पारिवारिक माहुल सकरात्मक रहेगा, ससुराल पक्षि से कोई खुशी भरा समाचार आपको प्राप्त होने वाला है, उपाए के रूप में यदि आप हल्दी का टीका लगा करके घर से न हमने आपको बताए हैं, हमारे इस ग्यान वर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेर करिएगा, लाइक करिएगा, कमिन करिएगा, और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवशिकर लिजे, आपको और आपक पूरे परिवार को साधर जैसी करश्न, साधर धन्यवाद,